नमस्कार दोस्तों मैं सुजीत खुमार सिंग एडवांस एक्षन ट्रेनिंग सेंटर से आपका स्वागत करता हूँ हमारे इस यूटूब विडियो टिक्टोरियर में जहां आप सीखते हैं एडवांस एक्षन फोर माइस रिपूर्ट अट्रमेशन दोस्तों 2019 की एक सबसे अच्छी फॉर्मुला हम एक्स लुकप के बारे बात करेंगी जी हां मैं वी लुकप की बात नहीं कर रहा हूँ मैं बात कर रहा हूँ एक्स लुकप की ते ओविश ट्री सिक्टी फाइब और आपका 2019 का फॉर्मुला है चलिए इस पर आज हम आपके सा साथ है ताकि लगता कैसे है work करता है चीज को जानी है तो जैसे की यह हमारे पास data है और मुझे इसमें से उठाना है data तो जनरली हम्चा वी लुक अप ऐसे याजारों वीडियो जे बाट एक्स लुकप यह पहली वीडियो है तो चलिए हम एक्स लुकप के पारे में डिसकर्स करते हैं तो X look up लगाने का तरीका है यहाँ पे X look up simple look up value और फिर आपका इस value को किस column में match करना है ओ आप लगाईए और किस column से result देना है उस column का नाम यहाँ दे दीजिए आपके सामने result आजाएगा यह data match रही कर रहा है मैं छोटा data रालता हूँ आपके सामने data आगे यही क्या माम का V look up भी करेगा और X look up करेगा वो इसका value fit क्या है तो ऐसे देखे V look up को मैं तकरीबाद 2 से 2,5 घंटे में सिखाता हूँ तो X look up पे एक वीडियो में पुरी चीज़े ने बता सकता लेकिन हाँ आपको इसके कुछ फायदे बता सकता हूँ मैं और इसके कई सारे वीडियो स्रीज में डालूँगा जहां आप X look up के बारे में अच्छी तरीके से जानेंगे तो आपने देख लिया कि X look up बड़ कैसे करता है जिसलाए V look up की तरह अब इसके benefits के बारे में हम discuss करते है अब जैसे कि यहां पर देखिए सबसे पहला benefits सबसे पहला benefits है कि यहां पर हमारे पास value है बट हमारा जो unique ID है SID ओ स्टार्टिंग में नहीं है ओ है ending में बीच में, middle में, ending में है तो इस पर हम V look up नहीं लगा सकते इसके लिए हमने क्या किया था हमने index match या offset match को use किया था index match या offset match अब यहां पर X look up बहुत ज़रा कारण होगा इस्ते माल जीए मुझे यहां पर 108 को look up करना है तो मैं यहां पर X look up use करूँगा X look up को select करूँगा और मैं look up रहे कि इसमें करना है इसमें करना है और result किसका चाहिए तो मुझे result चाहिए online इसका या पर sales mode का enterprise कीजिए result आपके सामने है तो इतनी बड़ी formula लगाने के मुझे जरूरत नहीं है हमने simple सा यहां लगा दिया और इसका अगला example आप देखेंगे कि मैंने कई साथ जगों पर if error का इस्तमाल किया हो जैसे कि कई साथ फॉर्मले में मैंने if error का इस्तमाल किया है जैसे देखें यहां पर if error का इस्तमाल किया है if error का इस्तमाल करने का region क्या था region नहीं था कि अगर value नौ मिले अगर value नौ मिले तो इस केस में कैसे करेंगे इसके लिए जैसे कि मैं यहां भी लगाता हूं, अभी यहां भी लगा लगाता हूं, यहां भी lookup lookup value और मैं table lookup में आ गया table lookup हमारा यह रहा कि मुझे match इसमें करना है return माले जे मुझे करना है date को और यहाँ पे third if not font यहाँ दिख रहा होगा if not font तो यहाँ पे हमने दे दिया data not match तीसरा फैदा यहाँ पे आपको यह हो रहा है यहाँ पे अगर 425 दिया तो result आ गया लेकिर इसकी पे अगर मैं number दे दू तो data not match तो यहाँ पे if error भी लगाने की जरुरत नहीं है और multi sheet we lookup से भी यहाँ पे आप अगला x lookup लगा दे तो multi sheet lookup भी इसी तरह से लग जाएगा तो उमें कई सारे lookup लगाने की जरुरत नहीं है यह हमारे x lookup की तीन benefit था पहला कि हम कैसे लगाते हैं दूसरा हमने बताया कि match और index के जगापी इसको लगा सकता है तीसरा इसमें हम x if error यूज़ करने की जरुरत नहीं है और चौता यहाँ पे हम group looking भी कर सकते हैं तो इसके बारे में जैसे कि यहाँ पे हमने group किया हुआ है इसको भी किया जा सकता है तो इसके बारे में हम आपको आगी के classes में बताएंगे आगी के वीडियोज में बताएंगे वीडियो अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे साथ complete advanced Excel सीखना चाहते हैं तो iptr.com पे जाए हमारी live classes जी हाँ live one to one मैं खुद आपको प्रहाम का जिसमें आप सारे questions आंसर कर सकते हैं तो ओ जोईन कर सकते हैं या पि हमारे recorded pain drive को purchase कर सकते हैं तो फटाफोर्ट में विबसाइट को लॉगिंग कीजिए और किसी भी तरह की Excel की problem के लिए मुझे call कर सकते हैं WhatsApp कर सकते हैं या Skype कर सकते हैं मुझे रहेगा आपके call और Skype और WhatsApp का इंतजा और फटाफोर्ट वीडियो को लाइक कर दीजिए अप्रण तो को शेर्क